दोस्तों ये है ओपो रेनो 10 प्रो 5G स्मार्टफोन कंपनी की तरफ से 12GB 256GB स्टोरिज वेरेंट को हमारे पास भेजा गया है ये फोन परपर कलर ऑप्शन में आता है तो ये फोन कैसा है दिखने में ये हम जानेगे आज के अन्बॉक्सिंग वीडियो में तो चलिए सुरू क करते हैं आज का अन्बॉक्सिंग वीडियो मैं हूँ स्वारो बर्मा और आप देखना सुरू कर चुके हैं अन्बीटी टेकल्ट ये है ओपो रेनो 10 प्रो 5G स्मार्टफोन इस फोन को सीधे अन्बॉक्स करेंगे और आपको बताएंगी कि आखिर फोन में क्या कुछ खास इसका लीडिया गया है तो चलीए फोन को करते हैं अन्बॉक्स तो बॉक्स ऐपन हो चुका है इस बाक्स में कूछ यूजर मैन्वल दिये गया है इसके लावा फोन को कवर निकिन और उप होन के अच्छी है धंड़ को सीम एजएटर टूल भी दिया गया है फोन के बॉक्स में आपको charger भी मिलता है यह charger 80 watt fast charging support करता है इसके अलावा आपको USB Type-C charging port मिल जाता है इसकी length काफी अच्छी है जैसे आप देख सकते हैं इन सब चीजों को किनारेक्ट देते हैं और देखते हैं कि आखिर phone कैसा है तो finally यह हमारा phone आ चुका है वा क्या शांदार phone है आप इस phone की design देखिए बैक से कितना खुबसूरत है phone phone का camera cutout बिलकुल नए अंदाज में paste किया गया है capsule shape में camera cutout दिया गया है इसके अलावा दो चोटे camera दिये गया है यह phone AI portrait mode के साथ में आता है इस phone का camera cutout खासकर मुझे काफी अच्छा लगा है इसके अलावा phone का rear भी मुझे काफी अ आता है लेकिन देखकर आप बिल्कुल भी नहीं कह सकते हैं कि यह phone plastic frame में है आपको ऐसा feel होगा कि यह phone glass finish में आता है यह phone बिल्कुल आपको premium smartphone का feel देता है अगर phone के front की बात करें तो phone का front जो है वो कर डिस्पले के साथ में आता है मतलब phone जितना back से खुबसूरत है उतना ही कंपनी ने phone को front से भी खुबसूरत रखने की कोसिस की है चलिए phone को setup कर लेते हैं और देखते है अगर phone की hold की बात करें तो जब आप phone को हाथ में लेते हैं तो उस वक्त हलका सा वजन phone में महसूस होता है मतलब यह साय 200 gram के आसपास तक का smartphone है लेकिन इस phone की सबसे अच्छी ब बजहें कि फोन ग्लॉसी फिनेस में आता है तो इस हिसाब से फोन मुझे काफी चांदार लगा डिजाइन में यह फोन बेहत चांदार है फोन सिक्यूरिटी के लिहाद से काफी अच्छा है क्योंकि इसमें इन डिस्पले फिंगर्बिंट सेंसर का सपोर्ट दिया गया है अ यहीं उपर की तरफ भी वेजल इजाती है जबकि किनारों से फोन बिल्कुल बेजल के लिसे तो आप फॉन का जब डिस्प्ले देखते हैं तो फोन का डिस्प्ले काफी बड़ा होता है काफी अच्छा फील करता है फून में काफी आचछी ब्राइटनेस देखने को मिल जा इसमें 8GB एक्चुल रैम है जबकि 4GB वर्चुल रैम सपोर्ट दिया गया है फोन Android 13 सपोर्ट के साथ में आता है तो यह है फोन की कुछ डेटेल जो फोन के अबाउट सेक्षन में दी गई है आपको रिवीडियो में बताएंगे कि आखिर फोन की स्वेसिफिकेशन कैसी है फो झाल